अलो गाइस, hope you well और आज आप इस वीडियो में देखने वाले हो दुनिया के सिल्स दस सबसे लंबे सरीर कंगों को और ताजूब के बाद ही है कि इन दस लोग को इसके लिए वाल्ड रेकोर्ड भी मिला हुआ है So, लेट स्टार्ट नाओ नमो बाण आज से करीबन 11 एक साल पहले सुपत्र सुसपन नाम की थाइलर्ड में लड़की पैदा हुई जिसकी स्कीन में बहुत सारे बाल थे और इसी वाई से इनका नाम गिर्निस बुक ऑब वर्ल्ड एकोर्ड में दाखिल हो गया और आपको भी साइद इनका फेस देखकर ऐसा रखता हुआ कि यार इनका कुछ जादा दोस्त नहीं होगा या फिर इनको घुल मिलने में थोड़ा परिशान ही हो सकती है अगर आप ऐसा कुछ सोचते हो तो फिर इनके तरफ से आपके लिए एक मैसेज है इनको इनको ऐसे चेरे के साथ दूसरों के साथ घुल मिलने में कुछ जादा परिशा ही नहीं होती है और इनके स्कूल में बहुत सारे दोस्त है और इनको इसा भी बोला कि इतना सारा वाल मुझे खास बनाता है दूसरों से फिर तो सही है क्या आपको पता है हम जैसे नॉर्मन लोगों का जीब होता है उनका चौड़ाई होता है लगभग 3.1 इंच से 3.3 इंच बट इमिली स्लिंकर नाम की एक लड़की है जिनकी जीब की चौड़ाई है 2.89 इंच इनके जो फादर साहब था है इनके डाड़ी उनके पास भी वाइडिस्ट मेल टांग का रेकोर्ड है इसका मतलब तु साहब है उनके पिता जीब की चौड़ाई इतनी जादा है और इनका पिता जीब का चौड़ाई था 3 इंच दुनिया के सबसे खिचाओ वाले तोचा एलस डानलोस सिंड्रम नामक एक दूरलफ स्थिती ने यूके के रहने वाले गैरी टनर को उनके तुचा के लिए प्रसीद होने में काफी मदद की और गैरी टनर उनके तुचा को अपने सरीर से 6.25 इंच दूर तक खेश सकते हैं ये डिसॉडर उनके स्किन को प्रभावित करता है और इसी वाज़े से ही वो अपने तुचा को इतने दूर तक खेश पाते हैं और अगर आप भी चाहते हो कि आपको ऐसे गिरिस वाल्ड एकोर मिले तो फिर आप खुद भी ये ट्राइए कर सकते हो अपने घर पे दुनिया के सबसे लंबे नाग वाले वेक थी एक नॉर्मल इंसान के नाट के साइज लग बग दो दसम लग दो इंच होता है लेकिन मेहमत ओजेरुक जो कि तुर्की के लने वाले इनका नाट का लंबाई है तीन दसम लग चार छे इंच तो इसी से आप अंदजा लगा सक क्यों कि इनका सुंग ने का सकती कितना जादा होगा नामें इसे बना इस पहले यह व्ड़ा विडियो भभ बनाता है ता दुनिया का सबसे बड़ा नाखून के वरे में बात किया था तो अगर आपने नहीं देखा तो अभी डिस्क्रिप्सेंट चेक कर लीजिए आपको वहां पे लिंक मिल जाएगा वैल ना नेक्स नमर फाइफ दुनिया का सबसे चोड़ा मूँ दा वर्ल्ट वाइडिस्ट माउ कितना चोड़ा होता है मैं बताता हूँ 35 से 55 मिलीमीटर चोड़ा होता है यानि कि लागब एक दसम लग चार इंच से दो दसम लग दो इंच तक होता है बट इस बंदे का तो साथ इंच तक है मतलब बहुत जादा चोड़ा है यार और अगर आप भी मेजर करना जाते हो अगर आपका माउच साधी इंच से चोड़ा है तो फिर आप प्लीज आईए यहां पर गिनेस बूग आपका भी नाम ले लूँगा तो नाव नेक्स नमर सिक्स लोंगेस्ट फीमेल लेक्स इन दा वर्ल्ट स्वेटलाना पैंकर ट्रोबा जो कि एक रश्यन है उनकी पैर की लंबाई है 50 इंच यानि कि 4 दसम लग 2-5 फीट और उनका पैर तो है 4 दसम लग 2-5 फीट और उनका टोटल हाइट है एक दसम्राइब नो छे मीटर यानिकी छे फीट पाँच इंच वैल नाव नेक्स नमर सेवन दा फार्थ इस्ट आइबल पॉप इन दा वर्ल्ड यार इतने बड़े नेत्र गुलुक देखकर कोई भी बच्चा तो डर ही जाएगा वैल इसका नाम है किम गुड्मन और इनका जो टैलेंट है वो बहुत बड़ा है इनका जो आईबल है यानिकी ये नेत्र गुलुक ये 47 इंच उपर आ जाता है कि आपने कभी भी घर पर ऐसे ट्राइग किया करने का अगर अभी तक आपने नहीं किया तो फिर करना भी मत यूँकि आप इसका रेकॉर्ड को साय मतलब कि प्राकितिक स्तन ऐसा नहीं कि प्लास्टिक सर्जरी के बाद बढ़ा लिया जैसे बहुत सारे महिलाएं करते हैं इनकी नाम है एनी होकिंस टॉनर और इनकी ब्रेश्ट की साइजे 70 इंच और गिनिस वर्ल्ड रिकॉर्ड का मुताबिक इनकी उमर जब 9 साल थी उसस से पहले मैंने एक और वीडियो बनाता है जिसमें मैंने अब तक के दुनिया के सबसे लंबे तेरा चीदों के बारें बात किया था अगर आपने नहीं देखा तो फिर आप देख लिए चेक और थामनल से आपको पताई चला है कि इसमें कैसे कॉंटेंट है तो यह वीडियो बीडियोर नहीं देखा तो फिर आप तो मिस्स कर गये आपको यह वीडियो डेफिनिया ठीखनाय है पाँज्द्रिया के सबसे वड़ा खाना और इसका लिंक मक्रेरी जिनका वेट था 337 kg और बेनी लाइड मक्रेरी इनका वेट था 328 kg और इन दोनों भाईयों के जब वेश्ट मेजर किया गया तो वह 213 cm था यानि कि 84 इंच और जब यह पैदा हुए थे तब इनका वेट था लगबग 2 kg 200 ग्राम के असपास और अगर आपने मेरे वह सब वीडियो नहीं देखा जिसके वारे मैंने थोड़ी देर पहले बात किया आप डेस्क्रिप्शन चेक कर लो उस सब वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा एक एक करके जाओ और देख लो प्रिप्या करके वह सब वीडियो देख लीजिए उससे ह तुमारा भी थोड़ा बहुत फैदा हो जाएगा और आपको भी मज़ा आएगा आप वीडियो इंजोई करो तब तक मैं चलता हूं गुडबाई एंड जयहिन आप अपना और अपना पदियवरन का जरूर ध्यान रखिए